सहरसा को मिली चार नई ट्रेन नमस्कार दोस्तों इस वीडियो को करते हैं सुरूँ से पहले यह एक बड़ा अपडेट है हमारे चैनल को नई कियां सब्सक्राइब तो करने सब्सक्राइब जिससे आने वाली इसी तरह के और भी बाहतरी अपडेट हम आपको दे सकें बिहार में अनलॉक होने के बाद कई नई ट्रेनों का परिचलन देखने को मिल रहा है ऐसे में इस रूट के यात्रियों के लिए चार और नई ट्रेनों के सुरुआत हो रही है दो जोड़ी ट्रेनों को चलाने की अनुमती मिल चुकी है जिनमें की दोनों ही ट्रेन एक ही डेलवेस्टेसन से चलेगी और एक ही गनतव एक को जाएगी दोनों ही ट्रेन सहरसा से स्यालदा के बीच चलेगी आपको मालूम होगा सारसा से सारसा के बीच दो ट्रेनों का परिचालन होता है दोनों एक ही नाम से चलती है लेकिन ट्रेन नमबर दोनों अलग लग रहता है ट्रेन नमबर 03163 के साथ सारसा के बीच इस ट्रेन के सुर्वास 16 जून को होगी और दूसरी ट्रेन सियाल्दा से ही सहरसा के लिए 17 दून को चलेगी जिसका ट्रेन नमबर है 03169 इसके अलावे सहरसा से विपीत दिसा में सियाल्दा के लिए 17 जून को एक ट्रेन चलेगी ट्रेन नमबर 03164 के साथ और दूसरी जोड़ी ट्रेन चलेगी साहरसा से सिरालदा के बीच ही 18 जूर को ट्रेन नंबर 031700 के साथ चारो नई ट्रेनों का पड़ी चलन एक बार दोबारा सुरू होने जाड़ा ऐसे में साहरसा के यात्रियों को बड़ा तौफा मिला है इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर किजिए जिससे आने वाली हर लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन और लेटेस्ट न्यूज हम आपको दे सकें साथ ही मुझा परपूर दरभंगा से चलने वाली और भी नई ट्रेनों का लिस्ट भी हम आपको दे सकें तो यह था आज का लेटेस्ट वीडियो अपडेट